Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, BLS international की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल एंडेड का। और कंपनी की ओर से 50 पैसे पर इक्विटी शेयर का एक डिविडेंड भी फाइनल डिविडेंड रिकमेंड किया गया है, एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर, पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स है। इनकम है 462.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 447 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 455.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 369.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 356 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 390 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर एक्सपेंसेस में डाउन देखने को मिला है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 93.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 90.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 87 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का 85.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 87 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 76.7 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, जबकि क्योंकि ये टैक्स 8 करोड़ का पे करना पड़ा है इसलिए, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 1.96 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस रिजल्ट अगर देखा जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट जो है बहुत थोड़ा सा डाउन देखने को मिला है। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में 1716.7 करोड़ का और 23 में 1537.4 करोड़ का इनकम इंक्रीज है, लेकिन एक्सपेंसेस हुआ thirty six thirteen hundred sixty four point six crore का, 23 में 1314.3 करोड़ का एक्सपेंस में भी इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 352 करोड़ का, 23 में 220.4 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 325.6 करोड़ का, 23 में 204 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। ईपीएस six seven point six rupees का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का सिर्फ क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट में डाउन ओबियसली क्योंकि टैक्स बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा। Segment wise visa and consular services, digital services, इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड दोनों में इंक्रीज करते हुए देखने को मिला है। वहीं अगर हम स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेगा तो इनकम में 53 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 32.3 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 36.5 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 35.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 28.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 25 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंस में भी इंक्रीज किया है, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 17.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 11.5 करोड़ का एक्सपेंस ऑपरेटिंग प्रॉफिट था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 15 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 11 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 0.36 रुपीज का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। गाइस स्टैंडअलोन का तो प्रॉफिट जो इंक्रीज हुआ है ईयर ऑन ईयर में, लेकिन कंसोलिडेटेड के प्रॉफिट में थोड़ा सा डाउन देखने को मिला है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। तो गाइस कह सकते हैं कंपनी यहाँ पे ठीक ठाक रिजल्ट पेश किया। अगर हम इसके शेयर की बात करेंगे तो कंपनी का शेयर 323.3 रुपीज़ पे क्लोज किया है और 2.4% का प्रॉफिट देखने को मिला है आज के दिन। वन मंथ में 3.9% का लॉस है, थ्री मंथ सिक्स टेन मंथ में 10.4% का लॉसेस और सिक्स मंथ में 18% का प्रॉफिट दे चुका है।
तो गाइस कंपनी का शेयर अभी एक डाउन देखने को मिल रहा है। तो गाइस अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री, तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। अगर आप इसमें एवरेज करना चाहते हैं तो आप इसमें एवरेज भी कर सकते हैं। तो गाइस हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.